साथियों नमस्कार, स्वागत आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। rpsc ने ग्रेड फर्स्ट, ग्रेड सेकंड दोनों की भर्ती निकालने से पहले कार्मिक विभाग द्वारा कुछ महत्वपूर्ण नियमों में बदलाव किया है और वो बदलाव होना लाजमी है क्योंकि पहले से इन पर थोड़े से जो विवाद है वो चल रहा था। चर्चा हम करेंगे कि rpsc ग्रेड सेकंड में 40% का क्या जब मामला है उसमें क्या चेंजेस किए गए हैं उसके बारे में चर्चा करेंगे। ग्रेड फर्स्ट के सिलेबस में कहाँ उठापटक की गई है उसके बारे में चर्चा करेंगे। जी हाँ साथियों, मैं पंकज शर्मा आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूँ। साथ में आप अगर एजुकेशन साइकोलॉजी और स्कूल मैनेजमेंट आप पढ़ना चाह रहे हैं तो आप हमारे साथ चैनल को सब्सक्राइब करके निःशुल्क रूप से आप पढ़ सकते हैं और जुड़ सकते हैं। देखिए, सबसे पहले मैं चर्चा करूँगा ग्रेड सेकंड की। ग्रेड सेकंड में जो चेंजेज हुए हैं, पहले आपको पता था ग्रेड सेकंड में दो तरह के पेपर लगते थे और अभी भी दो ही लगेंगे, पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड। यहाँ पेपर फर्स्ट में 100 क्वेश्चंस आते थे और यहाँ पर आपके 150 क्वेश्चन। अभी भी पैटर्न यही है, लेकिन जो नियम यह था कि फर्स्ट पेपर में आपको 40% अंक लाना आवश्यक था और सेकंड पेपर में भी आपको 40% अंक लाना आवश्यक था। दोनों में पर्सनली अलग-अलग जो है आपको 40-40% अंक लाना था। अगर किसी एक में भी अगर हम 40% अंक नहीं लाते हैं, चाहे हमने दूसरा पेपर कितना भी अच्छा क्यों नहीं किया हो, हम डिस्क्वालीफाई हो जाते थे। इस पैटर्न को चेंज किया गया और अब दोनों को मिलाकर ही आपको टोटल कितने अंक लाने हैं, 40%। हम सीधी और सरल भाषा में बात कर रहे हैं। जो नोटिफिकेशन, जो अधिसूचना जारी हुई है उसमें कई प्रकार की भाषागत वो है जिसमें आपको समझने में परेशानी हो सकती है। मैं सीधा आपको जो सिंपल भाषा में उसमें समझाने का प्रयास कर रहा हूँ कि 40-40% पहले दोनों में लाना आवश्यक था, अब दोनों को मिलाकर आपको 40% लाना है, अर्थात पेपर फर्स्ट और सेकंड दोनों को मिलाकर ही आपको कितने अंक लाने हैं, कितना परसेंट लाना है, 40% आपको लाना है। यह तो सेकंड, ग्रेड सेकंड में जो चेंजेज हुआ है उसकी बात मैंने आपसे की। साथ में ग्रेड फर्स्ट में भी कुछ चेंजेज हुए हैं। ग्रेड फर्स्ट, ग्रेड फर्स्ट में भी आपने, आपको पता है कि दो तरीके से यहाँ पर भी दो पेपर होते थे, पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड। यहाँ आपको पता है कि फर्स्ट पेपर में भी आपको वही 40% अंक लाने होते थे और यहाँ पर भी 40% अंक लाने होते थे। यहाँ इसमें कुछ, विषयों में ज़रूर चेंजेस किया गया है, लेकिन बाकी सामान्य है। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा जो सिलेबस है, सिलेबस में थोड़ा सा चेंजेस किया गया। क्या किया गया है कि ये जो फर्स्ट पेपर है, इस फर्स्ट पेपर में पहले आपसे स्कूल मैनेजमेंट पूछा जाता था और सेकंड पेपर में आपसे साइकोलॉजी का पार्ट पूछा जाता था। अब ये चेंजेस किया गया है, जो साइकोलॉजी का जो यहाँ से पार्ट है उसको यहाँ से उठाकर आपके फर्स्ट पेपर में ही जोड़ दिया गया है। अर्थात फर्स्ट पेपर में अब आपके साइको प्लस आपका जो स्कूल मैनेजमेंट है वो दोनों एक करके आपको एक पोर्शन में दिया जाएगा। अर्थात सेकंड पेपर में अब साइको नहीं आएगा, आपका साइकोलॉजी आपकी सेकंड पेपर में नहीं पूछी जाएगी। पहले जो सेकंड पेपर में पूछी जाती थी अब उसको यहाँ से हटाकर सीधा आपको कहाँ पर जोड़ दिया गया, जो स्कूल मैनेजमेंट का पार्ट था पेपर फर्स्ट में, उसमें आपको साइकोलॉजी पूछी जाएगी। मतलब आप जो तैयारी कर रहे हैं उसमें किसी प्रकार का कोई व्यवधान नहीं है, सेम सब कुछ वो की वही है, सिलेबस वो की वही है। बस क्या किया है कि साइकोलॉजी को यहाँ से हटाकर किस पेपर में कर दिया, फर्स्ट पेपर में कर दिया। सीधी सी बात हम करें तो यहाँ पर आ, स्कूल मैनेजमेंट का जो बड़ा पार्ट आता था उसमें अब थोड़ा सा आपको गिरावट देखने को मिल सकती है। अब दोनों के प्रश्न जो पहले 10 से 15 प्रश्न आते थे, अब पहले स्कूल मैनेजमेंट से पर्सनली वो 10 से 15 प्रश्न पूछे जाते थे, अब वो साइको और स्कूल मैनेजमेंट दोनों से मिलाकर इतने से ही प्रश्न पूछे जाएंगे। तो इनका दोनों का वेटेज थोड़ा थोड़ा सा कम हुआ है। जबकि आपका यहाँ पर जो सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट का जो वेटेज है, सब्जेक्ट के वेटेज को बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया गया है। यहाँ पर बिल्कुल आपको अच्छी मेहनत करनी है, क्योंकि सेकंड ग्रेड में तो 40% का कोई मुद्दा नहीं है, लेकिन यहाँ तो कुछ विषयों में 40% का अभी भी है। अभी हालांकि इसके बारे में कुछ उसमें जो है अधिसूचना आई उसमें क्लियर नहीं किया गया है, हो सकता है आगे उसमें और क्लियरिफिकेशन उसमें दे दें, लेकिन अभी तो केवल यहाँ पर सिलेबस में चेंज किया गया है, साइको को हटाया नहीं गया है, साइको का जो स्थान है उसको परिवर्तित किया गया है, सेकेंड पेपर से फर्स्ट पेपर में उसको परिवर्तित कर दिया गया है। ये एक छोटी सी सूचना। स्कूल मैनेजमेंट और एजुकेशन साइकोलॉजी को पढ़ने के लिए आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं। आप सभी के लिए सूचना कैसी लगी और भी जो आपकी क्वेरीज है नीचे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you.